Hello everyone, I am possible class में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम पेपर को डिस्कस करने वाले हैं जो कि 20 सितंबर अगस्त 2023 को हुआ। ठीक है, तो इसमें ऐसा सुनने में आया कि पेपर वन जो है वो भी काफ़ी हद तक डिफ़िकल्ट था, बट पेपर टू जो है वो बहुत ज़्यादा ही हार्ड आया था, बहुत लेंदी पेपर था। ओके, तो इसलिए बहुत सारे बच्चे ऐसे थे जो मेरे नियर बाय रहते हैं, उन्होंने बोला कि हमारा पेपर छूट गया क्योंकि पेपर टू के क्वेश्चंस इस प्रकार से आए थे कि हमें समझ में ही नहीं आया। ओके, तो ये जो है ये पेपर वन है, इसमें फर्स्ट से लेकर फिफ्थ तक के जो टीचर्स हैं प्राइमरी लेवल के लिए सब लोग ने अप्लाई किया होगा। ठीक है, तो अगर सीडीपी की हम बात करें तो आप क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हो कि सीडीपी के क्वेश्चन तो काफ़ी हद तक ईजी ही लग रहे हैं, राइट। निम्नलिखित में से अधिगम का प्राथमिक लक्ष्य कौन सा होना चाहिए? ओके, मतलब लर्निंग का सबसे फर्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए? तो समालोचनात्मक चिंतन का विकास होना चाहिए, या फिर समकक्षियों के साथ प्रतिस्पर्धा, या फिर तथ्यों को रटना, या फिर यंत्रवत याद करने के पूर्वाभ्यास को उत्कृष्ट करना। देखिए, तो हमें प्रतिस्पर्धा भी नहीं करना चाहिए। बच्चों का क्या करना चाहिए हम लोगों को? कंपेटिंग विथ पीयर्स। हम लोग बच्चों को एक, देखो इसने बच्चे ने आंसर क्या लिखा है, कंपेटिंग विथ पीयर्स, पर हम पीयर ग्रुप के साथ कंपटीशन नहीं कर सकते हैं, राइट। बच्चों को हम लोग रटने पे भी फोकस नहीं कर सकते हैं। Becoming excellent at rote rote rehearsal में भी बच्चों को एक्सीलेंट नहीं बढ़ सकते हैं। तो ये तीन तो अपने आप ही कट हो चुका है, तो ये फर्स्ट आंसर सही है इसका, ये तो गया बेटा। ठीक है, तो पेपर हम पूरा सॉल्व करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में आपको पूरा सॉल्यूशन मिलेगा। इस पेपर में से हमें डिस्कस कर रहे हैं कि पेपर जो हार्ड लग रहा है वो किस प्रकार से हार्ड लग रहा है। ठीक है, अब ये भी मुझे काफ़ी हद तक ईजी ही लग रहा है। बच्चे जो है सबसे प्रभावी ढंग से तब सीखते हैं यदि कोई अवधारणा। ओके, तो इसका आंसर क्या होगा? Abstract to concrete, general to specific, complex to simple, या फिर रैशनल टू एम्पेरिकल। तो ये भी मुझे इजी ही लग रहा है। सारा मतलब कि ऐसा क्वेश्चन है जो आपने पहले भी सॉल्व किया होगा और जो आपने सीटेट में सॉल्व किया है, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में सॉल्व किया है आपने, तो ऐसा लग रहा है कि उसमें से ही क्वेश्चंस आए हुए हैं, राइट। पीवाईक्यू में से देखने को मिल रहे हैं क्वेश्चन, जैसे कि ये है अनुभवात्मक अधिगम किस पर बल देता है, मतलब क्या अब एक्सपीरियंशियल लर्निंग किस चीज़ पे बल देता है, ये भी क्वेश्चन देखा हुआ है। तो आ, हो सकता है शायद से मैथ्स और ईवीएस का ईजी आया होगा, हार्ड आया होगा। ठीक है, वाइगोत्स्की ने कौन सी भूमिका निभाया हुआ है, विकास के बारे में कौन सी चीज़ के बारे में बात की है, ये भी आया हुआ है। और जैसे कि आप लोग जानते ही हैं कि ले वाइगोत्स्की के बारे में, जीन पियाजे के बारे में हमेशा आता ही है। ये शेष अवस्था के बारे में आया हुआ क्वेश्चन है, ये भी देखा हुआ क्वेश्चन है, पहले आया हुआ है, तो ऐसा हम नहीं बोल सकते कि एकदम न्यू टॉपिक्स आ चुके आ गए हैं या न्यू ट्रिक्स आ गए हैं एग्जाम में, राइट। तो जो क्वेश्चन है वो तो देखा ही हुआ है। कोहलबर्ग के बारे में आता ही आता है। तो चार जो फिलोसोफर है, फॉर एग्जांपल जीन पियाजे, कोहलबर्ग, इसके बाद अभी जिसके बारे में पढ़ा हम लोग ने वाइगॉट्स्की, ये तीन जो हैं उनके बारे में तो आता ही आता है। फिर इसके बाद अधिगम के लिए आकलन मतलब कि असेसमेंट फॉर लर्निंग, ये भी पचास बार आ चुका है एग्जाम में। पीवाईक्यू में आप लोगों ने सॉल्व किया ही होगा। तो सीडीपी तो मुझे ऐसा लग रहा है काफ़ी हद तक सही आया था, ठीक है। चलिए देखते हैं डिस्ग्राफिया क्या होता है, वो भी पढ़ा हुआ है। समावेशी कक्षा क्या होता है वो भी पढ़ा हुआ है। हावर्ड गार्डनर, हो सकता है कि आपने हावर्ड गार्डनर के बारे में नहीं पढ़ा हो, तो ये आपको थोड़ा सा हार्ड लगेगा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में हम इसका पूरा आंसर डिस्कशन करेंगे, पूरा एकदम डिटेल में एक्सप्लेनेशन करेंगे, आंसर्स को फाइंड आउट करेंगे, क्योंकि आपका आंसर के आने में अभी काफ़ी हद तक टाइम है, तब तक हम भी कुछ ना कुछ अनुमान लगा सकते हैं कि कौन सा आंसर सही होगा, कौन सा आंसर गलत होगा, ठीक है। चलिए ये तीस क्वेश्चन तो हो गए। अब आते हैं मैथ्स में। तो मैथ्स तो मेरा सब्जेक्ट है नहीं, तो तुम्हें समझ में आएगा नहीं कि हार्ड है कि ईजी है। तो अब हम आ जाते हैं ईवीएस पे। ओके, ईवीएस पे आ जाते हैं और जो ईवीएस का सेक्शन स्टार्ट होता है वो होता है सिक्सटी वन क्वेश्चन से, राइट। अब आ गया हमारा ईवीएस। तो देखो twenty four, what is the mass of an object with density of the twenty four gram या millilitre as a volume of six millilitre. तो ये देखो इस टाइप के क्वेश्चंस पहले भी आए हुए हैं, आप ऐसा नहीं बोल सकते कि ये पहली बार ही आया हुआ है। देखो पहले ट्रेन के बारे में बहुत ज़्यादा आ रहा था, ठीक है। तो अब आपको सिर्फ द्रव्यमान क्या होगा वो बताना है, ओके। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आया है, दाब लगाने पर गैस को आसानी से संपीड़ित किया जा सकता है। जब हम किसी गैस पर दबाव लगाते हैं तो गैसीय कणों के बीच अंतराणु स्थान कम हो जाता है और यह आसानी से संपीड़ित हो जाते हैं। तो ये थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है, थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है, ओके। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, मनाली में ढालू छत्ते वाले मजबूत बांसों के खंभों पर बने ऊंचे उठे हुए लकड़ी के घर बनाए जाते हैं। मनाली में बनाए जाते हैं क्या लकड़ी के घर बनाए जाते हैं? ऊंचे उठे हुए खंभों पर लकड़ी के घर बनाए जाते हैं। और मनाली में बारिश बहुत होती है, बर्फ भी पड़ती है। तो इसमें से कौन सा कथन सही है, कौन सा कथन गलत है? नॉर्मली अगर देखा जाता है मनाली वाला टॉपिक नया है, ओके, क्योंकि मनाली के बारे में पहले कभी नहीं पूछा गया। पहले अगर पूछा गया तो लद्दाख के बारे में पूछा है, हिमाचल के बारे में पूछा है, असम के बारे में पूछा है। तो ये मनाली टॉपिक जो है ये न्यू है, बट इस टाइप के क्वेश्चंस आए ज़रूर हैं पहले भी, ठीक है। इसके बाद मिलान करना है, मिलान भी बहुत बार आ चुका है। जीरा, जीरा कहाँ का फेमस है? केसर, मिर्च और लौंग। तो मिर्च कहाँ का फेमस है ये आप लोग बता ही सकते हैं, राइट। इसके बाद लौंग कहाँ का फेमस है?
छोटा परंतु खुशबूदार, छोटा परंतु खुशबूदार कॉमन सेंस की बात है, आप इसको तुरंत लगा सकते हो टिक। पीले रंग का होता है, क्या होता है पीले रंग का? दक्षिणी अमेरिका से उत्पत्ति हुई है और कील की तरह दिखता है। कील की तरह कौन दिखता है भाई? लौंग दिखता है। ये तो आप कॉमन सेंस लगा सकते हो। मिर्च जो है ना दक्षिणी अमेरिका से आया हुआ है। पीले रंग का केसर होता है, जीरा छोटा परंतु खुशबूदार होता है। तो ये तो बहुत ही ईजी है भाई। बंगाल की खाड़ी का तटवर्तीय, ये पहले भी आया है कि कोस्टल एरिया बताना है आपको बे ऑफ बंगाल का और अरेबियन सी का। तो ये तो मैंने भी करवाया था आप लोगों को, और ये पचास बार मतलब आया है ऑनलाइन एग्जाम में तो बार बार आया है। हाँ, बट ऑनलाइन के कंपैरिजन में ऑफलाइन का पेपर हार्ड आया है। ओके, इसके बाद जंगलों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है उस पर विचार करना है, राइट। तो कुड़ुक भाषा तोरांग का मतलब जंगल होता है, ये भी करवाया हुआ है, तो इसमें भी कुछ हार्ड लगने जैसा है नहीं। पौधे के निम्नलिखित मुख्य कार्य पर विचार कीजिए। पौधा जो है वो कौन सा कौन सा काम करता है? भोजन का उत्पादन करता है, भंडारण करता है, पौधे को शक्ति देता है, ये भी इजी आंसर है। ओके, जो कांसा है, जो ब्रॉन्ज होता है, उसका मिश्र धातु कौन सा है वो आपको बताना है। ये तो पीवाईक्यू में से ही आया हुआ है। ओके, इसके बाद हाथियों के बारे में सही कथन, ये पहले भी आ चुका है। इसके बाद मधुमक्खी पालन के बारे में ये पहले भी आ चुका है। ओके, इसके बाद क्रिकेट खेलता है तो वो क्रिकेट खेलने में कौन सी ऊर्जा का उपयोग कर रहा है? ध्वनि ऊर्जा, मांसपेशी, ये भी इजी ही है, भले ही पहले आपको पीवाईक्यू में देखने को नहीं मिले, मिला होगा, बट ये इजी इसका क्वेश्चन है, तो आंसर भी इजीली फाइंड आउट आप कर सकते हो। ठीक है, इसके बाद है कि असम में कौन सा फसल खाया जाता है, ये थोड़ा सा ट्रिकी हो सकता है। इसके बाद हाँ, जब हम ईंधन जलाते हैं तो हमें क्या प्राप्त होता है, ये भी इजी है। कौन सांपों के बारे में कौन सा कथन गलत है, तो सांप के बारे में तो ईवीएस की बुक में दिया ही है, फर्स्ट फिफ्थ का ईवीएस आपने पढ़ा होगा तो डेफिनेटली आपको पेपर ईजी ही लगेगा। ऐसे होंगे मतलब तीस में से पाँच क्वेश्चन पकड़ लीजिए, ऐसे हैं जो थोड़े से ट्रिकी है। ओके, गुजरात के सापेक्ष उत्तर प्रदेश और आंध्र प्रदेश की क्रमशः स्थिति क्या है, मतलब गुजरात के सामने अगर उत्तर प्रदेश है तो आंध्र प्रदेश के सामने क्या होगा, ऐसा आपको बताना है। With respect to Gujarat the location of the Uttar Pradesh and Andhra Pradesh respectively are, कौन सा डायरेक्शंस होगा वो आपको बताना है। तो डायरेक्शन के रिगार्डिंग भी क्वेश्चन बहुत बार आ चुका है। अनिता जो है परिवार थीम को पढ़ाने के लिए एक इकाई योजना तैयार कर रही है, तो ये थीम के बारे में भी आप लोगों ने पढ़ा होगा कि जो ईवीएस की थीम्स होती हैं वो कितने टाइप्स की है, कौन से कौन से टाइप्स है। ठीक है, इसके बाद ये जो साइकोलॉजी के साइकोलॉजी के क्वेश्चंस है, ये सारे आपको क्वेश्चन पढ़ के और बच्चों के हिसाब से टिक लगाना होता है, तो वो भी काफ़ी हद तक ईजी ही है।
ओके, तो ऐसा तो नहीं बोला जा, जा सकता कि पेपर हार्ड है, हो सकता है कहीं ना कहीं पढ़ाई में कमी हो गई होगी, ठीक है। देखो ये वाला क्वेश्चन जो है ना वो कभी नहीं आता था, इस बार आया है कि जिसमें एक अंडा पानी के गिलास में डूब जाता है लेकिन पानी में नमक मिलाने पर तैरता है। तो विद्यार्थियों की पूछताछ के लिए निम्नलिखित में से कौन सी सबसे उपयुक्त व्याख्या है? तो नमक की मात्रा ज़्यादा होती है तो अंडा क्या करेगा भाई, तैरेगा ही ना, राइट। इसका एग्जाम्पल है डेड सी। डेड सी में सॉल्ट इतना ज़्यादा होता है कि इंसान भी तैरते हैं उसके अंदर। ओके, चलो देखते हैं फिर ये भी साइकोलॉजी का ही क्वेश्चंस है, ये भी सारे साइकोलॉजी के क्वेश्चंस हैं और 84, 85 सारे साइकोलॉजी के ही क्वेश्चंस है। रेलवे स्टेशन ईवीएस में एक समाज सामुदायिक संसाधन के उपयोग को दर्शाता है, तो निम्नलिखित में से कौन कौन पूरा करेगा? थीम भोजन, कॉमन क्वेश्चन मार्क, किसान, दुकानदार, कृषि फार्म या फिर जंगल। क्या आएगा इसका आंसर बताइए। तो ये 88 है, तो मेरे को तो पे-, जो पेपर है वो काफ़ी हद तक इजी ही लगा है। पेपर वन जो है, हाँ सब लोग बोल रहे थे कि जो पैराग्राफ है वो काफ़ी हद तक डिफ़िकल्ट आया था, पैराग्राफ डिफ़िकल्ट आया था ऐसा बोला जा रहा है। ओके, हो सकता है पैराग्राफ डिफ़िकल्ट हो, और जो इंग्लिश है उसका भी पैराग्राफ डिफ़िकल्ट आया था। देखो अगर जो हिंदी मीडियम वाले बच्चे होते हैं तो उनको इंग्लिश थोड़ा डिफ़िकल्ट लगता ही है, और जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे होते हैं उनको हिंदी डिफ़िकल्ट लगता है, ठीक है। पर आंसर तो आपको ये पढ़ने के बाद ही मिलने वाला है, ये जब पैराग्राफ पढ़ेंगे तभी आपको आंसर मिलेगा, और उस पैराग्राफ में ही आंसर दिया भी होता है। तो हार्ड जैसा तो कुछ उसमें है नहीं, ओके, बट हो सकता है कि जल्दबाजी में चाहे नर्वसनेस में अपने क्वेश्चन को ठीक से पढ़ा नहीं होगा और गलत टिक लगाया होगा, ओके, तो ऐसा कुछ हो सकता है। बट पेपर ऐसा है कि आपका ना 90 मार्क्स और 90 से 110 मार्क्स कहीं नहीं गए, इस टाइप का पेपर है। हाँ, आप इतना एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि मेरा 130 आएगा या 120 आएगा, पर 90 मार्क्स तो कहीं नहीं गया आपका, 90 और 100 मार्क्स तो पेपर से आ जाएगा, राइट। पर जितना अच्छा मार्क्स आता है फिर उतना ज़्यादा हमें दूसरे एग्जाम्स में फ़ायदा होता है। तो I hope आपको ये पेपर जो है देख लिया होगा, जिसने नहीं एग्ज़ाम दिया था वो देख चुके होंगे, ओके, कि पेपर का लेवल थोड़ा सा हार्ड हो चुका है, बट हमें कॉन्फिडेंस में ही रहना है, नेगेटिव नहीं सोचना है, ओके। और प्रिपरेशन अपनी जारी रखनी है, क्योंकि छः महीने के बाद वापस से एग्ज़ाम होगा ही होगा दिसंबर में, और उसके बीच में बहुत सारे एग्ज़ाम्स है। डी ट्रिपल एस बी का एग्ज़ाम्स है, बिहार का एग्ज़ाम अभी कल परसों में हो जाएगा, राइट। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं और इसका हम लोग पूरा डिटेल में सॉल्व करते हैं इस पेपर को। Okay, thank you, thank you so much everyone.